हेलो बच्चों, कैसे हो? कल हमने व्याकरण किया था, व्याकरण में उपसर्ग किया था। उम्मीद करती हूँ कि सब बच्चों को समझ में आ गया होगा। आज हमने Pratyay करना है, ठीक है। उपसर्ग क्या था? किसी भी शब्द के आगे जो अव्यय लगता है उससे फिर उसमें जो परिवर्तन आता है उसे उपसर्ग कहते हैं। और Pratyay क्या है? जिस प्रकार से शब्द के आगे जुड़कर उसके अर्थ में परिवर्तन हो जाता था, उसी प्रकार से Pratyay क्या होता है? किसी भी अर्थवान शब्द के बाद में जुड़कर या अंत में जुड़कर। अर्थवान का मतलब क्या है? जिसका कोई अर्थ निकलता हो, उस शब्द के अंत में जुड़कर कोई नया शब्द बना देता है, उसे क्या कहते हैं? हम Pratyay कहते हैं। जैसे मूर्ख है, ता लगा दिया मूर्खता, धीर है, ता लगा दिया धीरता, ठीक है। अब ये घबरा है, घबराहट हो गया, आहट लगा दिया तो ये क्या हो गया? बाद में जो ये लगाए गए हैं ये क्या है? Pratyay है, ठीक है। हिंदी भाषा में प्रयुक्त लगभग सभी Pratyay अपने हिंदी के ही हैं। Pratyay दो प्रकार के होते हैं, नंबर एक तो कृत Pratyay, नंबर दो तद्धित Pratyay. तो सबसे पहले करेंगे हम कृत Pratyay. कृत Pratyay क्या होता है? कृत Pratyay को कृदंत Pratyay भी बोलते हैं, यानी क्रिया के मूल रूप के अंत में लगकर जो शब्दांश अनेक प्रकार के शब्द बनाते हैं उसे कृत अथवा कृदंत Pratyay कहते हैं, ठीक है। और कृत Pratyay के कितने भेद हैं? चार भेद है। कृतवाचक, कृतवाचक कृत Pratyay, भाववाचक, पहले है कृतवाचक, फिर है कर्मवाचक, फिर भाववाचक और फिर उसके बाद है क्रियावाचक, ठीक है। अब है कृत Pratyay, Pratyay करेंगे हम। जो कृत Pratyay धातु, कर्ता अथवा क्रिया, कर्ता का मतलब करना, क्रिया जो काम हो रहा है कि करने वाले की ओर संकेत करता है, यानी जो कार्य कर रहा है उसकी ओर संकेत करे। जैसे दार, देनदार, लेनदार, जो यानी देने वाला है या लेने वाला है, धारदार जिसकी धार तेज हो, हार, होनहार, पहलवान, उतारनहार, खेवनहार, ठीक है। यानी कृत Pratyay को किसमें आते हैं? जो तुम्हारे कार्य के करने वाला है उसमें आते हैं, ठीक है। तो ये अलग अलग है, दार, हार, वाला, आलू, एया, आऊ, ये क्या है? ये Pratyay लगाकर तुमने कोई ना कोई अलग नए शब्द बनाने हैं जो इसमें दे रखे उदाहरण के तौर पे, इतने सारे सामने जो दे रखे हैं, ठीक है। तो कैसे आएगा तुम्हारा? तुम्हारा आएगा के कोई भी Pratyay लगाकर, ठीक है। जैसे दार Pratyay का आ गया है, दार Pratyay लगाकर दो शब्द लिखिए इस तरह से, तो तुमने देनदार लिखना होगा, लेनदार लिखना होगा, धारदार लिखना होगा, ऐसे ही कोई भी दो दो उदाहरण देने होंगे। और कई बार जैसे देनदार दे दिया है तो तुम्हें ये बताना होगा कि इसमें कौन सा Pratyay लगा हुआ है, अगर वो Pratyay पूछेंगे तो, ठीक है।
ये तो हो गया कृत Pratyay. अब इसके बाद है कर्म Pratyay. कर्म Pratyay में क्या है? जो कृत Pratyay कर्म वाचक शब्दों की रचना में सहायक होने कर्म कृत्य Pratyay कहते हैं। जैसे ना, पालना, ओढ़ना, नाना, पढ़ना, तैरना। अब इसमें क्या है? ना Pratyay लगा है। पाल है उसमें ना Pratyay लगा दिया। नी है, ओढ़, ओढ़ होता है ना, उसमें नी Pratyay लगा दिया। ओढ़नी, बिछोनी, सूंघनी, कहानी, ओना, बिछोना, खिलौना। न, झाड़ है तो झाड़न, बेल है तो बेलन, कतरन, ऐसे। फिर है भाववाचक। भाववाचक में क्या है होता है? जो कृत Pratyay है उसको भाववाचक संज्ञाओं की रचना करता है। तो क्या आता है इसमें? आई है लिखाई, आई Pratyay दे देंगे, आई Pratyay दे दिया और वो कह देंगे टेस्ट में, पेपर में तुम्हारे कि कोई भी आई Pratyay लगाकर दो शब्द लिखो, तो तुमने लिखाई, सिखाई, कढ़ाई, बुनाई, कुछ भी लिख सकते हो। अब आहट है, आहट में क्या है? घबराहट, चिल्लाहट, जगमगाहट, हड़बड़ाहट, कुछ भी, ठीक है, ऐसे, ठीक। उसके बाद है क्रियावाचक। इसमें ता, ते, ती, आ, ए, या, जैसे आता, जाता, जाते, आते, ये हो गया। अब आ गया हमारा तद्धित Pratyay. इसमें क्या है? तद्धित Pratyay के सात प्रकार के होते हैं। भाववाचक, कर्मवाचक, स्त्रीलिंगवाचक, बहुवाचक, गुणवाचक, लघुतावाचक और क्रमवाचक। इसके भी अलग-अलग ऐसे ही ये उदाहरण दे रखे हैं। तो जितना हम इनको पढ़ते जाएंगे उतना ही हमारा समझ में आता जाएगा। और ये क्या होते हैं कि ये बस ये समझना है कि इसमें Pratyay कहाँ पर लगा हुआ है। जैसे ये ई Pratyay है लघुता में, ये देखो छठे नंबर पे, ये यहाँ पे, ये छठे नंबर पे यहाँ पे ई Pratyay मान ले है, तो ई Pratyay लगाकर जैसे पहाड़ का पहा, पहाड़ी, बछड़ा का बछड़ी, ठीक है, टुकड़ी, ऐसे ई Pratyay लगा दिया। डी Pratyay लगाकर संदूक है संदूकड़ी, टुकड़ी, गठड़ी, पंखुड़ी, इस प्रकार से डी Pratyay लगा दिया। तो ये जितने भी तुम करते जाओगे उतना ही तुम्हें समझ में आता जाएगा, ठीक है। तो ये सब बच्चों ने मैंने सारे डाल दिए हैं, तुमने सारे सारे उदाहरण लिखने की जरूरत नहीं है। जितना जो हर एक का एक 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 जितने उदाहरण तुम लिख सकते हो, जैसे सारे लिख लो तो तुम्हें और अच्छे से समझ में आ जाएगा। कोई भी आ सकता है, कोई लिमिट तो है नहीं, एक बार लिखना तो तुम्हें पड़ेगा बच्चों, लेकिन जितना हो सकेगा सब बच्चे लिखेंगे और ये अच्छे से समझ समझ कर लिखते जाएंगे। तो आज का काम तुम्हारा ये Pratyay ही थे जो मैंने तुम्हारे इसमें डाल दिए हैं, सब बच्चों ने अपनी कॉपी में लिखने हैं ये। आज का काम इतना ही था हमारा। उपसर्ग और Pratyay अब पूरे होते हैं, सब बच्चे इसे ध्यान से अपनी कॉपी में लिखेंगे। धन्यवाद।